दीपू इंडियन रांची से आज माननीय मुखमंत्री महोदय छट पर्व के आउसर पर छट पूजा से पहले छट घाटों की तयारियों और उनकी साफ सफाई का जायजा लेने के लिए निकले इसी दौरान राची के हटनिया तलाब पर उनकी पहुँचकर जायजा लिया और ये जानने की कोशिश की कि तयारी किस अस्तर की हुई है छट पूजा के आउसर पर छट घाटों की सफाई अपनी दिशा निर्देश पर स्वम माननी मुखमंत्री महोदय ने करवाई और दिशा निर्देश पी दिया कि कहां कहां क्या कम्या रह गई है छट तूजा वो पावन पर्व है जिसको सभी बड़े ही श्रद्धा और हिर्देश से मनाते हैं जिस भी समाज के लोग हों जिस भी जाती के लोग हों इस पर्व को बहुत ही शुब मानते हैं और बहुत ही दिल से खुशी से आस्था से इस पर्व को मनाने की तैयारी में लगे रहते हैं इस वर्ष भी कोरोना के बाद छट पूजा की तैयारिया जारखन में बहुत जोर सोरोज पर चल रही हैं इसलिए माननी मुखमंतरी महोदे ने छट पूजा के अवसर पर शरधालों की नवस्थाओं को ध्यान में रखते हुए उनकी कोई कमी ना रह जाए इसलिए स्वयम छट घाटों का निरक्षन किया और जायजा लिया और अधिकारियों को दिशा निर्देश भी किया कि वे छट घाटों की तैयारी पूरी करें दिपू इंडियन के रिपोर्ट हटनिया अतलाप से आप देख रहे थे माननी मुखमंतरी महोदे स्वयम चाक चौबन नजर आ रहे हैं और लोगों को दिशा निर्देश देने के बाद वो अन्य घाटों की तरफ प्रस्थान कर गए और जायजा लेने की तैयारी में आगे बढ़े माननी मुखमंतरी महोदे बिशेश कर छट पुजा के अवसर पर जनता की ध्यान को देखते हुए उनकी तकलीफों और उनकी जरूतों को देखते हुए स्वयम निकले हुए हैं